तो देखिए Kalki 2898 AD का फाइनली बॉक्स ऑफिस पे आज है day number one. Day number one लगभग पूरी तरीके से कंप्लीट होने को आ गया है और फिल्म भैया बॉक्स ऑफिस पे धमाल मचा रही है। क्या तेलुगु वर्जन, क्या तमिल वर्जन और क्या हिंदी वर्जन, सब जगह भैया ज़बरदस्त तरीके का कलेक्शन आ रहा है। हिंदी में ज़रूर मॉर्निंग शोज़ में थोड़ी सी ऑक्यूपेंसी कम थी, लेकिन जैसे ही फिल्म के रिव्यूज़ आना शुरू हुए सोशल मीडिया पे देखें तो तारीफ़ों का अंबार लग गया Kalki 2898 AD का, जिसके चलते इवनिंग और नाइट शोज़ की ऑक्यूपेंसी में अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिल रही है। और हिंदी में भी भैया फिल्म शाम को कई जगहों पर हाउसफुल चल रही है। और साथ ही साथ भैया हिंदी की अभी देखें तो साल 2024 की जो सबसे बड़ी ओपनिंग थी वो थी भैया फाइटर की, जो ऋतिक रोशन की फिल्म थी, वो बाईस साढ़े बाईस करोड़ कुछ फिल्म का कलेक्शन था, तो वो कलेक्शन का रिकॉर्ड भी टूटने वाला है। और साल 2024 की हिंदी में सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म जो है वो Kalki 2898 AD होने वाली है। अच्छा खासा फिल्म का हिंदी में कलेक्शन आ रहा है। तेलुगु का तो भैया बताने की ज़रूरत नहीं है, वहाँ तो क्या नज़ारे कल रात से ही शुरू हो गए थे, रात से ही सेलिब्रेशन वगैरह वहाँ पे शुरू कर दिया था लोगों ने और पूरी तरीके से वो तो वैसे ही सोल्ड आउट हो चुकी थी एडवांस बुकिंग में ही। और तेलुगु वर्जन का तो देखेंगे तो सुबह से ही भैया ऑक्यूपेंसी देखने को मिल रही थी 90%, 98%, 95% इस तरीके की ऑक्यूपेंसी मॉर्निंग शोज़ में देखने को मिली थी। हिंदी की ऑक्यूपेंसी मॉर्निंग में कम थी, लेकिन बाद में अच्छी खासी देखने को मिली। तमिल में भी अच्छी खासी थी, मलयालम में भी अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है, दुलकर सलमान हमें देखने को मिल रहा है, मृणाल ठाकुर, राम गोपाल वर्मा को भी भैया ले रहा है वो तो। तो वो सारी चीज़ें हैं, कैमियोज वगैरह हमें देखने को मिले हैं कई सारे। राजा मौली का कैमियो था, उसका विजय देवरकोंडा का था, तो इन सब का भी फिल्म को फ़ायदा मिल रहा है। और सबसे अच्छी बात भैया कि नाग अश्विन ने जो भैया प्रॉमिस किया था वो उन्होंने दिखाया करके पूरा किया उन्होंने अपना प्रॉमिस। ऐसा नहीं है कि ओम राउत की तरफ बड़ी बड़ी बातें कर दी आदि पुरुष को लेकर और फिल्म देखने गए तो पता चला भैया तो हमारा कट गया। लेकिन यहाँ पे वाकई में अच्छी फिल्म बनाई है, चाहे Prabhas को उठा लो, Prabhas का भी आप देखेंगे तो उनकी हिंदी डबिंग की कितनी ज़्यादा बुराइयाँ होती हैं हमेशा से। साहो में देखिए उन्होंने हिंदी बोली तो लोग झेल ही नहीं पाए थे। रात शाम में हमें उनकी आवाज़ सुनने को मिली थी, वहाँ भी लोगों ने भैया कान पकड़ लिए तो सर दर्द होने लगा तो लोगों को। लेकिन यहाँ आप देखेंगे तो भैया अब कहा तो यही जा रहा है कि Prabhas, क्योंकि आप आवाज़ सुनेंगे वो तो Prabhas की आवाज़ है। अब उन्होंने Prabhas के ऐसी आवाज़ वाले किसी आर्टिस्ट से डब कराई है या एआई का यूज़ किया, जो भी किया हो, लेकिन वो आवाज़ Prabhas की लग रही है और काफ़ी अच्छी हिंदी डबिंग, हिंदी अच्छी खासी बोलते हुए Prabhas नज़र आए। उसके अलावा बच्चन साहब छा गए भैया, अश्वत्थामा खतरनाक भैया वो तो मतलब वो शाहिद कपूर को लेके पता नहीं वो क्यों बना रहे हैं पूजा एंटरटेनमेंट वाले फिल्म। वैसे ही देखेंगे तो पूजा एंटरटेनमेंट वाले भी बर्बादी की कगार पर हैं। बड़े मियाँ छोटे मियाँ, Ganapath, mission Raniganj, back to back उनकी फ्लॉप फिल्म हुई है। और अभी सुनने में आया कि 250 करोड़ का उन्होंने ऑफिस उनका भेज दिया। उसके बाद भी पता नहीं वो अश्वत्थामा के पीछे पड़े हुए हैं। और अश्वत्थामा भैया Amitabh Bachchan ने जिस तरीके से कैरेक्टर प्ले किया है, अब वो भैया पॉसिबल नहीं है कि कोई और एक्टर वो छाप छोड़ सके, तो वो चीज़ हो गई। उसके अलावा देखें तो कमल हसन, दो सीन है उनके, लेकिन वो दोनों में भैया उन्होंने आग बरसा दी है। तो कहीं ना कहीं फिल्म ऑडियंस को पसंद आ रही है और फिल्म का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन भी अच्छा खासा आता हुआ नजर आ रहा है। डे वन का यदि बात करें तो हिंदी हिंदी में फिल्म ईजिली 25 करोड़ का मार्क जो है वो टच करती हुई नजर आ रही है।
तेलुगु वर्जन की बात करें तो तेलुगु में भी अच्छा खासा सत्तर अस्सी करोड़ तो कम से कम अस्सी करोड़ तो कलेक्शन इंडिया नेट वहाँ से आना ही आना है। और उसके अलावा जो मलयालम और भी लैंग्वेज हैं वहाँ से मिला मिलू के टोटल जो फिल्म का डे वन का कलेक्शन है वो 110 करोड़ रुपए का इंडिया नेट कलेक्शन आ सकता है। और इंडिया ग्रॉस की बात करेंगे तो इंडिया ग्रॉस जो है वो 130 करोड़ रुपए का हो चुका होगा। साथ ही ओवरसीज़ की बात करें तो ओवरसीज़ से भी ईजिली फिल्म प्रीमियर शोज वगैरह सब मिला के अस्सी करोड़ के आसपास फिल्म का वहाँ से भी कलेक्शन आ रहा है। तो 130 करोड़ भैया ग्रॉस कलेक्शन हो गया इंडिया ग्रॉस, और ओवरसीज़ मार्केट का आप अस्सी करोड़ प्लस कर लोगे तो दो सौ दस करोड़ रुपए फिल्म का इजीली टच हो रहा है। इससे ऊपर कुछ भी हो सकता है, लेकिन इतना तो कलेक्शन फिल्म का आना ही आना है। देखते हैं कल मेकर्स की तरफ से क्या ऑफिशियल पोस्टर देखने को मिलता है। बाकी सेकंड डे की भी एडवांस बुकिंग अच्छी खासी देखने को मिल रही है, हालांकि कल ड्रॉप देखने को मिलेगा क्योंकि तेलुगु वर्जन में क्या होता है कि पहले दिन तो खतरनाक भीड़ वहाँ जाती जाती है, और देखेंगे तो कल वर्किंग डे आज भी था, लेकिन वहाँ पे अलग क्रेज़ चलता है, तो सेकंड डे कलेक्शन वहाँ ड्रॉप होते ही होता है। फिर फोर्टी फिफ्टी परसेंट का कलेक्शन वहाँ ड्रॉप हो गई। और हिंदी में आप देखिएगा कि आज भले ही कम था फिल्म का कलेक्शन, कल भी थोड़ा सा कम रहेगा, लेकिन सैटरडे संडे को जो धमाल मचाएगी ना फिल्म, मज़ा आ जाएगा। बाकी अच्छी फिल्म थी, मज़ा आया। आपको फिल्म कैसी लगी थी कमेंट करके बताएं।